जय श्री राधे दोस्तों, कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ आप सब स्वस्थ, मस्त होंगे और अच्छे होंगे। मैं कौन? मैं आपकी एस्ट्रो फ्रेंड। स्वागत करती हूँ आपका आपके ही favourite channel the miracle of prayers में। दोस्तों, आप में से ही मेरे बहुत सारे अच्छे दोस्तों ने मुझसे पूछा था कि मैं नौकरी और एग्ज़ाम में पास होने के लिए कोई पूजा पाठ बताऊँ। तो दोस्तों, आज मैं आप लोगों के लिए एक अत्यंत ही सरल और सिंपल सी, साधारण सी पूजा विधि लेकर आई हूँ, जिसे करके आप हर परीक्षा, इंटरव्यू, नौकरी के एग्ज़ाम में सब में सफलता प्राप्त कर सकते हैं। तो दोस्तों, बने रहिए मेरे साथ इस वीडियो के अंत तक और जानिए कैसे आप आसानी से अपनी परीक्षा में पास हो सकते हैं तथा अच्छी से अच्छी अपनी मनचाही नौकरी प्राप्त कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं। दोस्तों, ध्यान रखिए, कितनी भी बाधा आ जाए, कितने भी विघ्न हो, हमें डरना नहीं है। भोलेनाथ पर विश्वास रखिए, उनकी शरण में जाइए, वो आपकी विनती अवश्य स्वीकार करेंगे। बस उन पर विश्वास रखिए, क्योंकि विश्वास में बहुत शक्ति होती है। याद रखिएगा, चमत्कार उन्हीं के साथ होता है जिन्हें विश्वास होता है। दोस्तों, अगर आप किसी भी परीक्षा या job इंटरव्यू में सफलता पाना चाहते हैं तो एग्ज़ाम देने जाने से पहले या इंटरव्यू देने जाने से पहले आप एक लोटे में कच्चा दूध लेकर उसमें थोड़ी सी काली मिर्च पीस कर मिला लीजिए और फिर जाकर किसी बेलपत्र के पेड़ में थोड़ा सा कच्चा दूध काली मिर्च वाला अर्पित करिए। पूरा नहीं अर्पित करना है, सिर्फ आधा। और अपना नाम और गोत्र साथ में बोलते रहना है। तत्पश्चात शिव मंदिर जाके बचा हुआ बाकी का काली मिर्च वाला कच्चा दूध भोलेनाथ को समर्पित करना है और उनसे अपनी प्रार्थना करनी है कि आप ये एग्ज़ाम देने जा रहे हैं या ये इंटरव्यू देने जा रहे हैं तो भोलेनाथ आपको उसमें सफलता प्रदान करें। और इसके पश्चात एक एक दूसरे लोटे में आपको शुद्ध जल भी लेकर जाना है। काली मिर्च वाला कच्चा दूध उन्हें भोलेनाथ को अर्पित करने के बाद आपको स्वच्छ जल भी अर्पित करना है।
और जो भी पूजा पाठ आप करते हैं, जिस तरह से धूप दीप जलाना, ये कंपलसरी नहीं है कि आप उन्हें धूप दीप भी जलाइए। बस इसके बाद भोलेनाथ से विनती करके आप अपना एग्ज़ाम जो आप देने जा रहे हैं या इंटरव्यू जो भी आप देने जा रहे हैं, वहाँ चले जाइए। देखिएगा आपको 101% उसमें सफलता अवश्य मिलेगी। आपका एग्ज़ाम भी बहुत अच्छा जाएगा और इंटरव्यू में भी सिर्फ और सिर्फ आपका ही सिलेक्शन होगा। तो दोस्तों, इस उपविधि को, इस पूजा पाठ को एक बार आजमा कर नहीं, पूरे विश्वास के साथ करिएगा। आजमाने के लिए किया हुआ पूजा पाठ कभी फल नहीं देता। याद रखिएगा इस बात को, केवल विश्वास के साथ किया हुआ ही पूजा पाठ फल देता है। तो दोस्तों, पूरे विश्वास के साथ एक बार इस पूजा विधि को अवश्य अपनाएं और अपने जीवन में खुशियां ही खुशियां लेकर आएं। तो दोस्तों, अगर आपको ये पूजा विधि अच्छी लगी हो तो इस चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब अवश्य कीजिएगा। Thank you दोस्तों। दोस्तों, आप लोगों के द्वारा अपने इस फेवरेट चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब कर से मुझे मोटिवेशन मिलता है कि मैं आप लोगों के लिए इसी तरह के ढेर सारे वीडियोस अपलोड करती रहूं। दोस्तों, आप लोगों को बहुत सारा धन्यवाद मुझे मोटिवेट करने के लिए कि मैं आप लोगों के लिए ढेर सारे वीडियोस लेकर आऊँ। तो दोस्तों, बने रहिए मेरे साथ और मेरे चैनल को please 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 like, share and subscribe भी ज़रूर करें, जिससे कि मैं आप लोगों के लिए ढेर सारे वीडियोस अपलोड करती रहूँ।